हेलो स्टूडेंट्स, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है Function without Argument. इस वीडियो में हम लोग फंक्शन की एक टाइप पढ़ेंगे जिसमें हम लोग देखेंगे ऐसे फंक्शंस को जो कोई भी Argument रिसीव नहीं करते, यानी कि ये ऐसे फंक्शंस होते हैं जिनके अंदर ना कोई इनपुट पास की जाती है, यानी कि कोई भी आर्गुमेंट्स इनके अंदर पास नहीं किए जाते, और इसी के साथ इनकी रिटर्न वैल्यू भी कोई नहीं होती, यानी ये वैल्यू भी कोई रिटर्न नहीं करते। अब इस पॉइंट पर स्टूडेंट्स आपके जहन में ये सवाल आ रहा होगा कि एक ऐसा फंक्शन जो ना तो कोई इनपुट रिसीव कर रहा है, ना ही कोई आउटपुट दे रहा है, यानी ना ही कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा है, ऐसे फंक्शंस का हमें क्या फ़ायदा होता है। इस तरह के फंक्शंस दीगर जगहों पर इस्तेमाल होते हैं और इनकी कुछ एग्जाम्पल्स आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे भी। यहाँ पर सबसे पहले तो हम लोग एक फंक्शन की एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें हम लोग डिस्प्ले करेंगे कुछ मैसेजेस को। अब आप देखें, हमने एक मैसेज डिस्प्ले करना है तो उसके लिए ना हमें कोई इनपुट की ज़रूरत है, ना हमें कोई आउटपुट रिटर्न करने की ज़रूरत है। हमने सिंपल एक मैसेज को डिस्प्ले करना है, यानी प्रिंट करना है स्क्रीन पे। तो ये एक ऐसा फंक्शन होगा जो कि विदाउट आर्गुमेंट्स काम करेगा, यानी ना इसमें कोई इनपुट होगी ना ही कोई वैल्यू रिटर्न करेगा। आइए अब एक ऐसे फंक्शन को कोड करके देखते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर। यहाँ पर हम लोग मौजूद हैं अपने मेन फंक्शन के अंदर। अब यहाँ पर हम लोग मेन से पहले एक फंक्शन बना लेते हैं जिसका हम लोग नाम रखते हैं for example M E S, that is short for message. इस फंक्शन में हम लोग करेंगे क्या कि हम लोग सी आउट करेंगे और सी आउट में हम लोग एक स्टेटमेंट प्रिंट करवा देंगे, for example this is a message. अब स्टूडेंट्स ये हमने एक फंक्शन डिफाइन कर दिया, बहुत ही सिंपल सिंगल स्टेटमेंट वाला फंक्शन। अब जब भी इस फंक्शन को मैं कॉल करूंगा तो आप देखें ना ही इधर कोई इनपुट्स भेजे जा रहे हैं, ना ही कोई वैल्यू रिटर्न हो रही है। लेकिन जब भी मैं इस फंक्शन को कॉल करूंगा तो मैं इससे एक काम ले सकता हूं। वो काम मेरे पास क्या है कि मैं एक मैसेज को प्रिंट करवा सकता हूं। वो मैसेज मैं यहाँ पर कुछ भी सेट कर सकता हूं, यानी जो भी मैं मैसेज डिस्प्ले करवाना चाहता हूं। फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, हम लोग ये फंक्शन बना रहे थे कि जब भी हम लोग कोई प्रोग्राम रन करें तो उसमें यूज़र को welcome करने के लिए इस फंक्शन को इस्तेमाल किया जाए। तो हमें बार बार ये सी आउट वाली स्टेटमेंट टाइप ना करना पड़े, हम लोग सिंपल ये फंक्शन कॉल करें और उस यूज़र को welcome कर दिया जाए। तो हम लोग यहाँ पे मैसेज क्या लिखेंगे, welcome to our program. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसी फंक्शन को हमने कॉल किया है उसके नेम के साथ और स्मॉल ब्रैकेट्स के साथ और सेमी कॉलन के साथ स्टेटमेंट को एंड किया है। अब एग्जीक्यूट में जाके कंपाइल एंड रन जब करेंगे तो आप लोग आउटपुट में देख सकेंगे कि सिंपल हमने जो फंक्शन कॉल किया है उसकी ये जो फंक्शनैलिटी थी वो परफॉर्म हो जाएगी और एक स्टेटमेंट प्रिंट होके आ जाएगी, जिस तरह के आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि welcome to our program लिखा आ चुका है।
तो ये एक ऐसा फंक्शन है जो काफ़ी यूज़फुल भी है, यानी जब कभी भी हमने अपने किसी भी प्रोग्राम में यूज़र को welcome करना होगा तो अब ये लाइन हमें दोबारा नहीं लिखनी पड़ेगी, हम सिंपल इस फंक्शन का नाम लिखेंगे और ये काम हमारे पास ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो हमने देखा कि एक फंक्शन जो आर्गुमेंट्स रिसीव नहीं कर रहा, कोई वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा, वो भी काफ़ी यूज़फुल हो सकता है और इसकी दीगर एग्जाम्पल्स हैं जिस तरह के अभी हमने एक देखी। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात जो हमने याद रखनी है कि अक्सर आप लोग ऑनलाइन जब पढ़ रहे होंगे, डिफरेंट प्रोग्राम्स देखेंगे या ख़ुद जब प्रोग्रामिंग करेंगे तो आप लोगों को ये वॉइड का कीवर्ड नज़र आएगा। ये वॉइड का कीवर्ड दरअसल इस्तेमाल होता है जब कभी भी हमने कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करनी होती या कोई आर्गूमेंट्स नहीं देने होते। यानी यहाँ पर मैं लिख दूँ फॉर एग्जांपल वॉइड मेस, यानी फंक्शन का नाम, और यहाँ पर भी लिख दूं वॉइड। तो दरअसल इसका यही मतलब है कि ये फंक्शन जो है हमारे पास ना तो कोई इनपुट रिसीव कर रहा है और ना ही कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा है। वॉइड का क्या मतलब होता है कि कोई चीज़ रिटर्न नहीं हो रही, ना ही कोई चीज़ यहाँ पर रिसीव हो रही है। हम इसको भी कंपाइल एंड रन करके देख सकते हैं कि आउटपुट हमारे पास बिल्कुल सेम ही जनरेट होगी। ये देख सकते हैं हमारी स्क्रीन पर आप आउटपुट के welcome to our program लिखा आ चुका है। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने देखा कि Function without arguments किस तरह काम करते हैं। अब इससे आगे वाली वीडियो में जाकर हम लोग देखेंगे फंक्शन की और दीगर टाइप्स, जिसमें फॉर एग्जांपल एक ऐसा फंक्शन होगा जो कि आर्गुमेंट्स तो रिसीव कर रहा होगा, इनपुट रिसीव करेगा लेकिन आउटपुट कोई प्रोड्यूस नहीं कर, यानी कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करेगा। फिर तीसरी टाइप ऐसी होगी जो इनपुट भी रिसीव करेगी और वैल्यू भी रिटर्न करेगी। इसकी सिंपल एग्जाम्पल ये हो सकती है कि फॉर एग्जाम्पल एक फंक्शन है जो कि हमारे पास दो नंबर्स का सम प्रिंट करवाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसमें हमारे पास क्या होगा, दो वैल्यूज पास की जाएंगी, यानी दो आर्गुमेंट्स तो पास होंगे और उन्हीं का सम यहाँ पर प्रिंट करवा दिया जाएगा, लेकिन कोई वैल्यू रिटर्न नहीं होगी। दूसरे यानी तीसरे केस की एग्जाम्पल क्या होगी जिसमें इनपुट भी है और रिटर्न भी हो रही है वैल्यू। उसमें यह होगा कि जो दो नंबर इस सम फंक्शन को पास किए जाएंगे उनका सम कंप्यूट करने के बाद आंसर को जहां पर इस फंक्शन को कॉल किया गया होगा वहां पर रिटर्न किया जाएगा, यानी कि दोनों चीजें अकर हो रही होंगी। तो ये होती हैं फंक्शन की दीगर टाइप्स। आज की वीडियो में हमने सिर्फ पहली टाइप को देखा जिसमें हमारे पास आर्गुमेंट्स भी कोई नहीं होते और वैल्यू भी रिटर्न नहीं होती। Thank you students.